गीता रमायन पढ़ने पर मुसलिम यूवक की कटरपंतियों ने पिटाई कर डाली। गंभीरता को देखते हुए थाना देली गेट को पुलिस के अरोपियों के खिलाफ जल्द कारवाई करने के निर्देश दिये हैं इस संबंद में थाने के इंस्पेक्टर इंद्रेश पाल सिंग ने बताया कि पिडित की शिकायत के अधार पर पडोसी की धार्मिक भावना को ठेश पहुंचाने और उनके साथ मार्पिट करने के लिए समीर वर जाकिर के खिलाफ मुकत्मा दर्च कर लिया गया है एक आरोपि को हिरासत में ले लिया गया है उसने पडोसी से जगडे की बात सविकार की है लेकिन बाकी आरोपियों की बेबुनियादी बताया है पिडित ने मामले पर लिखी छिकायत में कहा कि वै रोज अपने घर पर गीता और रमाइन पड़ता है यह बात पडोसी समीर पर जाकिर को हजम नहीं हुई और उन्होंने अपने साथियों के साथ घर में घुज कर हमला कर दिया साथी दार्मिक गरंत भी फाड़ने की कोशिश की किसी प्रकार पिडित ने अपने परिवार की जान बचाई इतना ही नहीं हमलावरों ने जाते जाते आगे से गीता रमाय ना पढ़ने की चैतावनी के साथ ही जान मारने की धंकी भी दी विश्वर हिंदू महासभा के पदादी कारियों ने एसेसपी कारियाले में आरोपयों के खिलाव शाकायत पत्र सोपकर कटर पंती हमलावरों के खिलाव कारिवाई की मांग की है दिलशेर के अनुसार उसने रमायन पाठ को अपनी आदत में शुमार कर लिया है रोजाना नहाने के बाद वह रमायन पढ़ना भी नहीं बूलते कई चुपाईयां उन्हें याद है वह गीता भी पढ़ते हैं उन्होंने कहा सन 1989 से रमायन का पाठ कर रहा हूं इससे मेरे मन को सकून मिलता है इसी बात का कुछ लोगों का विरोध पर धंकाते हैं